स्पीकर दोनों ही ज़बरदस्त हैं और कांटे की टक्कर होने वाली है। थोड़ा सा बस ध्यान रखना है कि आपको प्राइस ज़्यादा चाहिए या फिर फीचर से लेना देना है या फिर आपके लिए साउंड एक प्रियोरिटी है। तो Zebronics Zeb Music Bomb X versus Realme Brick Bluetooth speaker, and बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम प्राइस की। तो Zebronics Zeb आता है बाईस सौ रुपये का, जबकि Realme अभी सेल में चल रहा है पच्चीस सौ रुपये का। तो तीन सौ रुपये का डिफरेंस है। हालांकि मैं इतने बड़ा इतना कोई ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं मान रहा हूँ तीन सौ रुपये को, बट फिर भी जब हम वैल्यू फॉर मनी देखते हैं तो तीन सौ रुपये भी मायने रखते हैं। तो प्राइस के मामले में Zebronics आगे रहता है। पोर्टेबिलिटी के मामले में Realme में कोई भी स्ट्रैप या स्ट्रैप का स्लॉट या छोटे सा भी कुछ हुक नहीं दिया गया है, जिससे वो थोड़ा सा कम पोर्टेबल हो जाता है Zebronics के मुकाबले, क्योंकि उसमें एक छोटा सा हुक दिया गया है जिसमें आप हुक लगा के दूसरा हुक लगा के उसको कैरी कर सकते हो। बैटरी के मामले में Realme काफ़ी आगे है और वो इस सेगमेंट में सभी को बीट करता है बावन सौ एम एच की मैसिव बैटरी के साथ। Zebronics में सिर्फ चार हज़ार एम एच की बैटरी आती है। बैटरी बैकअप हालांकि क्लेम किया गया है Zebronics का बीस घंटे का, जबकि Realme claim करता है सिर्फ चौदह घंटे का battery backup. And definitely Realme and Zebronics battery के मामले में एक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन दोनों में ही दस दस वोट के दो ड्राइवर्स हैं तो टोटल बीस वोट आता है। बट बैटरी बैकअप Zebronics ने बीस घंटे का प्ले किया है, जबकि उसमें चार हज़ार एम एच की बैटरी है, और Realme में क्लेम किया है चौदह घंटे का, जबकि उसमें बावन सौ एम एच की बैटरी है। तो ये बात थोड़ी सी मुझे गड़बड़ाहट में लगती है। तो आप on an average battery backup Realme का ज़्यादा मान सकते हो। Realme में थ्री ई क्यू मोड मिलते हैं जो कि Zebronics में है ही नहीं। उसमें आपको नॉर्मल एक डिफॉल्ट वॉल्यूम मिलती है, जिससे Realme की साउंड क्वालिटी का जो एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा इनहेंस हो जाता है। Realme में गेम मोड भी देखने को मिलता है जो कि Zebronics में नहीं मिलता है। गेम मोड ऑन करने से जो साउंड की क्वालिटी होती है, क्वालिटी इन the sense जो सिग्नल्स का ट्रांसफरिंग रेट है वो बहुत ही लो लेटेंसी पे काम करता है, जिससे उसकी क्वालिटी जो है ऑडियो क्वालिटी, माइक्रोफोन की क्वालिटी इनहेंस हो जाती है। बेस रेडिएटर की बात करें तो Realme में दो डेडिकेटेड बेस रेडिएटर दिए गए हैं, जबकि Zebronics में सिर्फ एक दिया गया है। वेट के मामले में Zebronics बाजी मार लेता है। Zebronics सिर्फ पाँच सौ साठ ग्राम का है, जबकि Realme सात सौ अड़तीस ग्राम का है। पोर्ट्स के मामले में भी Zebronics कहीं आगे हैं। Zebronics में ऑक्स, यू एस बी और एस डी कार्ड तीनों स्लॉट देखने को मिलते हैं, जबकि Realme में सिर्फ एक ऑक्स और चार्जिंग स्लॉट देखने को मिलता है। Zebronics में आर जी बी मिलती है जो कि उसकी लुकिंग को, उसकी अपीयरेंस को बहुत एनहेंस कर देती है Realme के मुकाबले। इजी टू कैरी में क्योंकि Zebronics में एक छोटा सा हुक दिया गया है तो उसकी वजह से वो थोड़ा सा स्लाइटली इजी टू कैरी है Realme के मुकाबले। साउंड क्वालिटी की डेफिनेटली अगर हम बात करें, पर उससे पहले बात कर लेते हैं चार्जिंग टाइम की, क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Realme तीन घंटे में फुल चार्ज हो जाता है बावन सौ एम एच की बैटरी विद टेन वोट के चार्जर के साथ, जबकि Zebronics चार घंटे लेता है चार हज़ार एम एच की बैटरी को चार्ज करने के लिए। बात करें क्वालिटी की तो डेफिनेटली जब Zebronics में बेस बहुत अच्छा मिलता है, लाउडनेस बहुत अच्छी मिलती है, but hundred percent volume but hundred percent volume पे कहीं ना कहीं जो लाउडनेस है वो थोड़ी सी डगमगा जाती है, जो क्लियरिटी है वो नहीं मिल पाती है, जो आपका एक्सपीरियंस आपको मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है, बेस थोड़ा सा दबा देता है वोकल्स को। तो हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे उसको ना ही सुने तो ज़्यादा बेटर है। अस्सी नाइन्टी परसेंट वॉल्यूम पे बहुत ही अमेजिंगली परफॉर्मेंस वो देता है। बट Realme में तीन मोड्स है, जब आप तीनों में स्विच करते हो, बेस बूस्टेड प्लस, ब्राइट और डायनामिक, तीनों ही मोड्स में आपको अलग से एक्सपीरियंस होगा कि हाँ आपने कोई मोड चेंज किया है। जो मोड आप सेलेक्ट करोगे उसके हिसाब से वो अपनी परफॉर्मेंस देता है। हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे भी अभी तक कोई डिस्टोर्शन मुझे फील नहीं हुई है एंड डेफिनेटली वो वर्क करता है। So sound quality E Q modes होने की वजह से Realme की ज़्यादा बेटर है Zebronics के मुकाबले। लाउडनेस एंड बेस की बात करें तो दोनों ही टक्कर के खिलाड़ी हैं यहाँ पे, लाउडनेस और बेस दोनों में भर भर के मिलता है। लेकिन Realme में स्पेशल E Q mode होने की वजह से जब आप बेस प्लस मोड चुनते हो तो वोकल्स रिड्यूस होके बेस ज़्यादा निकल के आता है, तो वो एक एडवांटेज आप कह सकते हो। यहाँ पे Zebronics के बेस को आप कुछ भी कंट्रोल नहीं कर सकते हो, ना ही लाउडनेस को कंट्रोल कर सकते हो, बट Realme में आप कुछ हद तक बेस एंड लाउडनेस को अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो। फाइनली बात करें चेकलिस्ट की, देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे तो चेकलिस्ट देख लेते हैं। टोटल Zebronics को पॉइंट्स मिले एंड यहाँ पे Realme को पॉइंट्स मिले हैं सेवन। तो हमारी चेकलिस्ट के हिसाब से आज का विनर Zebronics है। बट फाइनली बात करें कि आपको लेना कौन सा है, तो देखो अगर आपका प्राइस एक इशू है, आप तीन सौ रुपये और ऊपर नहीं लगाना चाहते हो, डेफिनेटली Zebronics आपके लिए होने वाला है। बट अगर प्राइस को साइड में रखें, आपको साउंड क्वालिटी से मतलब है, then definitely Realme को मैं एक एडवांटेज मानता हूँ। दूसरा, अगर आप एक अच्छा बैटरी बैकअप चाहते हैं then again आप Realme की तरफ। लेकिन अगर आपको एक ज़्यादा पोर्टेबल, दिखने में ज़्यादा सुंदर और कनेक्टिविटी ऑप्शंस के साथ एक स्पीकर चाहिए, then definitely आप Zebronics के लिए जाओ। ऐसा नहीं है कि दोनों ब्रांड्स में कोई भी स्पीकर बेकार है, बट ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको एक ज़्यादा कूल लुकिंग स्पीकर चाहिए या फिर एक आपको ज़्यादा अच्छी साउंड वाला स्पीकर चाहिए। दोनों में से आपको डिसाइड करना है। देखो कूल Zebronics कूल के साथ साथ सस्ता भी है, साथ में इसको आपको aux, U S B, micro S D card का भी स्लॉट मिलता है एंड ये इजी टू कैरी भी है। साथ ही इसका कंपनी क्लेम करती है बैटरी बैकअप बीस घंटे का। तो इस हिसाब से Zebronics भी आपके लिए एक अच्छी चॉइस है एंड Realme भी आपके लिए एक अच्छी चॉइस है, क्योंकि पर्सनली मुझे Realme का साउंड क्वालिटी का जो एक्सपीरियंस है वो ज़्यादा बेटर लगा। सो ये मेरी पर्सनल चॉइस है, बाकी आपके ऊपर है। और कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करना कि आपके हिसाब से दोनों में से बेटर कौन सा है एंड मैं ज़रूर जानना चाहूँगा आप क्या सोचते हो इसके बारे में। Bye bye, take care, see you in the next video. And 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 आपको बताइए क्या करना है, सब्सक्राइब करो यार, चैनल को ग्रो कराओ, तभी हम ऐसी अमेजिंग अमेजिंग कंपैरिजन आपके लिए लेके आते रहेंगे।